देश में प्रतिशोत की भावना से प्रेरित होकर राजनेतिक प्रतिदिन्दिये को के खिलाफ जूटे प्रख्णू बनाये जा रहे हैं और मन गणन आरोप लगाये जा रहे हैं इसका उज्वलंत उधारन है श्रीमती सोनिया गांदी और श्री रावल गांदी को इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट द्वारा प्रेवेंशन ओव मनी लॉंडरिंग एक्ट में पूर्ष ताज के लिए जो बुलावा भेजा गया है समझ भेजे गए हैं यह उसका स्पष्प प्रवान है इसके तक हमने आपके सामने अपने वक्तव में रखे हैं मनी लॉंडरिंग का मतलब क्या होता है मनी लॉंडरिंग का मतलब है अनकाउंटेड मनी को उसको नंबर 2 को नंबर 1 में करना काले धन को एक विधिवत रूपसे उसको लीगल टेंडर, लीगल अकाउंट डालना दूसरा एक कंपणी से पैसा दूसरे कमजे में डालना दूसरे से तीसरे में डालना चौथा डालना ये इसको मनी लॉंडरिंग कहते है मोदी जी की सरकार आते ही उन्होंने Prevention of Money Laundering Act के अंतरगत केस रेश्टर किया गया और उस केस को दोजार पंदरा में ही Enforcement Directorate ने तत्तिहीन होने के नाते उसे बंद कर दिया आज तक कोई F.I.R. दर्ज नहीं की गई है किसी स्थर पर भी मानी सुरुमन्द्यम स्वामी ने एक ट्राइविट लिटिगेशन लगाया पट्याला कोट डेली में और उसमें अनुरोद किया कि F.I.R. दर्ज की जाए अदालत ने समंज इशू किये समंज इशू हो जाने पर इनका जवाब दिया गए तर्ट्य प्रस्तुत किये गए उसके बाद सुब्रमन्द्यम स्वामी जी को अदालत में अपना बयान देने के लिए समंज भेजे गए उसको उन्होंने हाई कोट में चैलेंज किया और हाई कोट ने स्टेक दे दिया अगर उनके पास तत्य थे सुर्मन्द्यम स्वामी जी के पास तो उनको समंज उनके बुलावे के आधार पर कोट में पेश होना था बयान देने थे तत्य प्रस्तुत करने थे वो नहीं किये हाई कोट में स्टे लेने की अवशक्ता क्या थी केवल दबाव की राजनीती प्रतिशोत की भावना से जूटे प्रक्रण बनाना ये इनकी आदद बन चुकी है और ये नैशनल हैरिल जोकी आजादी के संघर्ष में सदार पतेल, पंड़े जवाला नहरू, पुशतम दास धंदन, अचारे ननेंदे, रफिय हमद के द्वाई और अनेंते अनेताओं ने 1937 में आजादी की लड़ाई में लोगों को जागरत करने के लिए नैशनल हैरल्ड प्रारम किया था और उसके बार नैशनल हैरल्ड चलता रहा लेकिन धीरे धीरे जो सभी आज प्रिंट मीडिया की हालात है उसके कारण घाटा होता गया और काफी बड़ी तादाद में वहां के कर्णचारियों को वेतन आदी का भुकता नहीं हो रहा था इसलिए उसके सचर्चा करने के बाद वी आरेस की स्कीम लगाई गई और लगभक सरसत करोर रुपे जो उनकी देंदारियां थी उसका पेमेंट किया है और कॉंग्रेस पार्टी की फंड से उसका पेमेंट हुआ इसकी शिकायद चुनाव आयो की गई और माननी चुनाव आयो ने कहा कि इसमें कोई किसी प्रकार का बंधन नहीं है या कोई प्रतिवन नहीं है किस करकार से पैसा खर्श किया जाता है इसका कोई नियंद नहीं है पीपल्स एप्रिजेशन एक्ट में याने कि उनकी जो प्रात्ना थी वो खारिश कर दी इलेक्शन कमिशन ने खारिश कर दी enforcement director ने खरिश कर दी एक भी F.I.R कहीं दर्ज नहीं है कोई प्रमान नहीं है अब उसके बाद हुआ क्या कि Young India की एक समाचार उसकी magazine चालो की गई कंपनी शुरू की गई और उस कंपनी ने सारे shares जो थे उसका equity बढ़ा के shares लिए और shares लेने के बाद आज की परिशितिसी वही है इसमें regularly Congress Party को छुपाना होता तो वो अपने accounts में बताती नहीं audit हुआ और audit होने के बाद election commission ने उसको सुविकार किया enforcement directed में सुविकार किया कोई F.I.R है नहीं फिर भी सोनिया जी और राहुल जी पर राजनेतिक दबाव डालने का ये कुटिल प्रयास है लेकिन ये भूल जाते हैं कि ये वो परिवार है जिसने अंग्रेजों के सामने घुटना नहीं तेका जिस परिवार से दो दो लोगों ने देश के अखंता एकता के लिए शाहदत दी वो ऐसे समंज और ऐसे बुलावे से जूटे प्रगणों से क्या डरेगा डरने वाले नहीं है और दरता से मुकाबला किया जाएगा या कि इंडिया नो प्रॉफिट कंपनी है एक भी पैसा निजी तोर पर नहरू गांदी परिवार के किसी सदस ने आज तक ना तो असोशेट जनल पर्दिके से लिया ना याग इंडिया से लिया एक पैसा ने उसके बावजूद भी ने बदनाम किया जाएगा है हम इसका विरोध करते हैं और राहू गांदी जी कल AICC से Enforcement Director की दफ्तर में जाएंगे और हम सब लोग जो Members of Parliament है Working Committee Members है वो AICC में कल साड़नों बजे हम लोग एकत्त होगे आज पूरे देश में माहौल दराने का धबकाने का चला हुआ है एक नई संस्कृती चल गई है बुल्डोजर संस्कृती जिसका कि कहीं किसी के देश के कानून समयधान में कहीं उसका उल्लेक नहीं है फिर भी मनमाने ढंक से जिसको चाहे उसका घर तोड़ दो मकान तोड़ दो ये समयधान इनके लिए कोई मतलब नहीं लगा शपत लेते हैं पद की समयधान की शपत लेते हैं निश्बक्षता से काम करने का जनता को वादा करते हैं लेकिन पूरे तरीके से भारती जनतापाटी प्रदेशों में और देश में पक्षपाड तौर पर राजनेतिक प्रतिद्वंदियों को और कुछ विशेश वर्गों के खिलाफ आज ये अभिहान चलाए हुगे हैं हम इसका कड़ा विरोध करते हैं कोई प्रश्च पूछना चाहते हैं पूछ लीजे लेकिन एक बात है मैं इसी सब्जेक पर प्रश्च लूँगा दूसरे का लेना है तो बहार चलके हम लोग टिक टैक कर सकते हैं जमीनी लड़ाई तो आज तक लड़ते ही रहे भी गया कि हम लोग तो हम लड़ेंगे लड़ते आए लड़ेंगे भी बात यह है कि अगर इस तरह से परिशान किया गया आप देखो सत्तर के दशक में इंदरा जी को जोटे मुकत में फसाए गया था संजय गांदी जी को फसाए गया था क्या कॉंग्रेस डरीक क्या लाखों लोग जेल में गए रवीज जी अब जैसा हो अभी तो हम लोग को यही समाचार है कि साड़नो बज़ ऐसी सी पहुचना है अब पैदल जाएंगे या कुछ लोग राहुल जी के साथ जाएंगे ये वहां का जो प्रशासन है उनके साथ ऐसी सी चर्चा करेगी निर्ने करेगी जी अभी तो हम लोगों ने जो निर्ने लिया है पार्टी ने वो केवल दिल्ली में इसका प्रदर्शन होगा मुद्दे तो बहुत है प्रदर्शन हो भी रहे क्या मेंगाई का मुद्दा कोई छोटा है क्या बेरोजगारी का मुद्दा कोई छोटा है तो इस तरह से हमारे आंदोलन प्रदर्शन तो चल रहे है जमीनी लड़ाई लड़ रहे है आगी भी लड़ेंगे तुम बताएं ने मैंने आप से इसमे नियम को कनियम का कानून का उलंगन कहा है उलंगन अगर हो तो बता दीज़े ना कहा है अगर कही नियम कानून का उलंगन हो तो एफायाद दर्ज होनी चाहिए थी आज तक एफाया दर्जली हुई है अब इसकी बात अलग से करेंगे केवल केवल धन्यवाद